चंडिगर दर्पन कारिक्रम में संजीव दोसाज का नमस्कार दर्शको हमने आज आमंतरित किया है ITBP यानि भारत तिबद पुलिस बल के भूतपूर महानिरीक्षक ईश्वर सिंग दूहन जी को दूहन साब आपका कारिक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है बहुत-बहुत धन्यवाद आपका दूहन साब ने अपनी 37 साल की तकरीबन लंबी सेवा के दौरान भारत सीमा बल्ग के लगते लद्दाक, हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड, सिकिम और अरुनाच प्रदेश में सेवाएं दी है आतंक ग्रस्त जम्मू कश्मीर में और नकसलवाद क्षेत्र जो की आंधर प्रदेश में था वहां भी इन्होंने सेवाएं दी राश्ट्य स्तर की आपदा प्रबंधन प्रशिक्षन संस्थान जो की पंचकुला में स्थित थी उसके भी प्रमुक रहे हैं आपने मानवजनित और प्राकृतिक आपदाएं यानि मैनमेड से किस तरह ने बटना है उसका भी प्रशिक्षन दिया है भारत सरकार द्वारा चार कठिन सेवापदक, आंतरिक सुरक्षा सेवापदक, विदेश सेवापदक, हाई अल्टिट्यूड मेडल, संयुक्त राश्ट सेवापदक और अती उतक्रिष्ट सेवापदक से नवाज आ गया आप से मेरा पहला सवाल द्वान साहब, कि ये ITBP का सफर कैसे शुरू हुआ और कैसा रहा ये सफर ITBP का जो मेरा सफर है वो 30 जून 1986 से शुरू हुआ और मैं 31 जुलाई 2023 को मैं 37 साल एक महा की सर्विस करने के उपरांत अभी सेवानिवर्थ हुआ हूँ और अगर इस सफर को मैं पिछे मुड़ कर देखता हूँ मेरे जिन्दगी का यूथ जो है इस बल में गुजरा है और विभिन आयाउम में मुझे स्पेसिलिजेशन करने का मौका मिला भारत के इलावा विदेश में भी यूनाइटी नेशन में भी मुझे एक साल सर्विस करने का मौका मिला और ये एक ऐसी सर्विस है जिसमें आपको वेरिड टेरेन मिलता है और वेरिड आपको एक्स्पिरिस मिलता है तो मैं एक संतूष्ट नागरिक के तोर पर और संतूष्ट अधिकारी के तोर पर अपनी सेवाय दी और अभी मैं पिछले 6 महा से पंचकुला में अपना रिटायर लाइफ लीड कर रहा हूँ और डिजास्टर मेनेजमेंट की जहां तक बात है आईटीवीप क्योंकि आईटीवीप की जो तेनाती है ये वो अतिन्द दूर्गम छेतर में है और जो हिमालय है वो सबसे यंग माउंटेन है अनस्टेबल माउंटेन है और यह जोन 4 और जोन 5 में आता है जो रिचर स्केल में और अतिन्त समिधन सील ही और यहां पर जो डिजास्टर्स हैं वो होते रहते हैं खास तोर पर भुकंप जैसे आ सकते हैं इस तरह से बरफ के टाइम पर सनो अवलांचेज आते हैं जिसमें जानमाल का नुक्सान होने का खतरा रहता है तो इसमें सासे ITBP और District Administration काफी रोल इसमें अपना अधा करता है ताकि नागरिकों को कम से कम नुक्सान हो और इसकी विशेश तरह की ट्रेनिंग ITBP के हर जवान को दी जाती है दौन साब क्योंके ITBP बॉर्डर पुलीस है और हमारा हिंदुस्तान का और चाइना का बॉर्डर काफी लंबा है और वो भी पूरा हमालिया के चोटियों पर है तो वहां पर तैनाथ होकर किस तरह का कारे हुआ करता था किस तरह से आप वो सब किया करते थे हमें थोड़ा सा बताईए जो हिंदुस्तान चीन सीमा है ये 3488 किलोमेटर की सीमा है जो की लदाक हिमाचल उत्राखंड सिक्किम और अरुनाचल राजियों के साथ लगती भी सी जमाए है इस में घना जंगल भी है और कई जगे बिलकुल भी काफी जगे बिलकुल भी वेजिटेशन नहीं है और जहां पर बरफ बहुत जादा गिरती है दस दस पंदरा पंदरा फुट बरफ गिरती है टेंपरेचर भी माइनस पचास डिगरी तक पहुंच जाता है तो इस इलाके में जो जवानों को इवन सस्टेन करना ही बहुत मुश्किल होता है तो ऐसे डिफिकल्ट टेरेन में मुझे कमनी कमांड करने का मोका मिला मुझे बटाइलिन कमांड करने का मोका मिला उसके इलावा मैं फ्रंटियर में डिय जी ओपरेशन्स का ड्यूटी भी मिला और हमारी तक्रीबन 180 BOP हैं अभी 183 BOP बनने जा रही है 183 BOP में मैक्सिम BOP में मुझे जो है जाने का सुभा के प्राप्त हुआ है और मैं समझता हूँ कि मैं एक मातर इकलोता अधिकारी हूँगा जिरोंने 150 BOP में रातरी विश्राम भी किया है क्योंकि मेरा माउंटिनेरिंग शोक होता था और मुझे एक ऐसी सर्विस मिली जो कि ऐसे लगाई नहीं कि मैंने सरव किया है क्योंकि ये मेरे रूची की सर्विस मुझे मिली और परिवार से दूर जरूर होते हैं लेकिन पहाड़ी में रहने का एक अलग आनन्द जो है मुझे हमेशा रोमांचित करता रहा दुहन साब आनन्द तो जरूर है लेकिन पहाड़ी की चोटी पर जहां माइनस में टेंपरेचर हो बहुत ही बर्फाली हवाएं चल रही हो बहुत मुश्किल टेरेन हो वहाँ जाने के लिए एक प्रशिक्षन की जुरूरत पड़ती है बहुत कटिन प्रशिक्षन की और आप प्रशिक्षन अकैडमी में भी रहे और हम अपने दर्शिकों को दिखाएंगे भी किस तरह प्रशिक्षन दिया जाता है उस प्रशिक्षन के बारे में हमें थोड़ा सा बताईए कि किस तरह आप अपने एक जवान को तैयार करते हैं ऐसी परिस्थितियों में काम करने के लिए ITBP जैसा आपको मैंने बताया कि उनके तैनाती अतिन दुर्गम छेतर में है और वहां पर ड्यूटी करने के लिए आपको मौंटिनेरिंग में रोग क्लाइमिंग में और किस तरह से पहाडों में आपको चलना है उसके लिए दक्स होना अतिनत आवशक है तो ITBP के हर जवान को कोशिश की जाती है कि एट लिस्ट रोग क्लाइमिंग की ट्रेनिंग और ट्रेकिंग की ट्रेनिंग हम दे दें और ज्यादा तर जो यंग लोट हमारे पास आता है उनको हम ट्रेनिंग देते हैं मौंटिनेरिंग की भी हमारा संस्थान ओली में है जो की जोसिमठ के पास में उत्राखंड में स्थित है वहाँ पर हम हर जवान को अधिकारी को मौंटिनेरिंग की ट्रेनिंग देते हैं और उसकी अवधी छे हफते से आठ हफते तक रहती है उसमें हम कैसे आपको रसे के मदद से आप पहाड़ पे चड़ सकते हैं वो सिखाया जाता है कैसे आप रीवर क्रोस कर सकते हैं रसे की मदद से वो सिखाया जाता है और अगर कोई जवान गायल हो जाता है उसको हम कैसे पीठ के उपर भी लाध कर कैसे हम उन क्रेवाइसिस से और अतिन दुरगम मौंटेन एरिया से हम कैसे निकाल सकते हैं इसकी भी ट्रेइनिंग हम ज़ानों को देते हैं गाड़ी ही सड़क से फिसल कर नीचे गिर गई तो ऐसी एमर्जेंसी में ऐसी आपदा में आप किस तरहां वहां उनको मदद पहुंचाते हैं आई टी बी पी की जो तेनाती है वो सिविल पॉपॉलिशन के जो है सबसे फर्स्ट रिस्पॉंडर हम ही है आई टी बी पी है और आई टी बी पी को सेवियर ओफ हिमाला का जो है वो लोग मानते हैं कि ये एक ऐसी फोर्स है कोई भी किसी तरह का कोई डिजास्टर हो जाता है तो उसमें ये फोर्स को आप रेलाई कर सकते हैं और ये हमें बचाएगी और हम इवन गाओं में स्कूल्स में भी अवेर्नेस कै पर हम लोग कैंप्स लगाते हैं और मोग डिल हम करवाते हैं जो है जो भी हमारे इलाके में हैं और अभी तो वाइबरेंट विलेज का कंसेप्ट परदान मंतरी ने दिया है जिसमें जो पहले दुरुगम गाओं माना जाता था आज की डेट में हम उसको पहला गाओं मानते और सरकार की तरफ से भी priority है, ITVP तो priority हमेशा से उनको देती थी, क्योंकि हम लोग भी कई तरह से उनके उपर dependent है, कहीं कोई अभियान हमें करना होता है, अगर पोर्टर की आफशकता है, तो हम गाउं के लोगों को रोजगार देते हैं उसमें, कोई सब्जी आपको पुचानी हैं, कहीं अलाके में, हमारे लोकल कंट्रेक्टर्स गाउं वाले लोग होते हैं, तो हमारा बहुत अच्छा रिलेशन्स उनके साथ में रहता है, और पिछले 37 साल में मैंने कोई साल नहीं देखा, जहां पर कोई ITVP ने एक कोई मेजर rescue operations ना किया हो, और बहुत ही successful rescue operations किये है और काफी बार तो हम जो rescue में फसे वे जो है वो victim को बचा भी पाए हैं, जैसे आपने अभी देखा, जो सिमट के पास में जो flesh flood आ गया था, उसमें टनल में जो फस गए थे, वहां एक power project बन रहा था, तो उसको हमने उपर से अप्रोच करके और जवान को हमने निकाला, और जवान की जो viral आपने देखा है, यूटूब पे, पूरी अतनत वाइरल वो हुई है, और हमारे जवानों को उसके लिए life saving medal भी मिला, तो इस तरह के जो social service के मोके भी ITBP को मिलते रहे हैं, और वहां के जो लोग हैं, वहां का administration है, हमेशा ITBP को increase करता रहता है, हमेशा ITBP की तारीफ करता है, कि एक ऐसी force है, जिसको हम rely upon कर सकते हैं, और मैं as a IG training रहा है, headquarter में, और 17 training camp जो है, वो मेरे अधिकार छेतर में थे, और उन 17 training camps में, basic training में, row climbing, और tracking, इसका जो विशेज तोर पर restriction हर जगे हम जवान को देते हैं. दुहन साब, क्यूंकि आपने बहुत समय आपदा प्रबंधन में, disaster management में, उस institute का प्रशिक्षन का आपने आप मुखी भी रहे, तो मैं जानदा चाहूंगा, हमें हमारे देखने वालों को, सभी शृताओं को बताईए, कि कि किस तरहां के disasters आ सकते हैं, एक आम जिंदगी मे क्षेत्र में, देखिए, disasters को आप दो भागों में बांट सकते हैं, एक natural disaster है, और एक है anthropogenic भी बोलते हैं, man-made disasters है, जो हम खुद अपने आप को, अपने आप जो है, उसके लिए human being responsible है, और जो natural disasters है, इसमें आप earthquake हो गया, आपका flesh flood हो गया, और avalanches के incidents हो गये, और geological related volcanoes हो गये, यह natural है, और आपका tsunami हो गया, आपका हरीकेंस आते हैं, आपके जो आप समूंदर में विभिन तरह की तेज हवाओं के साथ में जो disasters होता है, वो आते हैं जिसमें काफी जानमाल का नुक्षान होता है, और जो man-made disasters हैं, इसमें accidents हैं, इंसिडेंट्स हैं, और बेसिकली एक इंसिडेंट को disaster जब बोला जाता है, जब वो community के लिए अपने आप उसको जो है, उससे उबर निपाए, जिसके लिए एक special efforts की सरकार की आफशकता होती है, उसको disaster बोलते हैं, तो हम जैसे पहाडों में, जंगलों में बहुत आग लग जाती है कही बार, तो उसको हम क्या कहेंगे, एक man-made disaster कहेंगे या प्रकृतिक आपदा कहेंगे से, यह ज़्यादा तर यह man-made disasters हैं, वैसे तो पेड आपस में अगर टकराते हैं, तो उससे भी आग पैदा हो जाती है, बट वो incidents कम होते हैं, ज तो यह आपके man-made disasters है, nuclear, biological, chemical जो है, वो सारे man-made disasters में आते हैं, और 2024 इस साल को तो उन्होंने year of chemical और nuclear disasters भी घोशित किया, और आपने विशेश तोर पर उसमें एक training भी की है, जी जी, मैं 2008 से लेकर और 2010 तक में National Institute of training in search, rescue and disaster response, एक हमारा institute है पंचकुला में, उसका मैं head रहा हूँ, उसका principal रहा हूँ, और Commonwealth के लिए हमने disaster management team, खास तोर पे जो CBRN है, chemical, biological, radiological and nuclear emergency को कैसे निप्टे हैं, उसके लिए हमें विशेश प्रिक्षिक्षन, NDRF की team को हमने दिया, तो यहाँ मैं चाहूंगा कि हमारे दर्शकों को भी आप बताईए, कि क्या क्या खास बाते हैं, जो कि एक आम इनसान को याद रखनी चाहिए, ऐसे disasters के लिए, अवेर रहना चाहिए, और आप किस vulnerability आपकी क्या है, जिस इलाके में आप रहते हैं, जैसे पंचकुला है, और आपका हिमालय छेतर है, यह आपका भाड के पर और जोन फाइव के में आता है, जो कि अगर कोई सी तरह का कोई भुकंप और जमीन में हरकत होती है, तो काफी disastrous हो सकता है, तो सबसे पहले तो आपने जो construction करनी है, आपकी जो construction सिरफ 10% ज्यादा जो पैसा लगता है, लेकिन आप काफी safe हो जाते हैं, काफी developed country है, जहां पर बड़े बड़े अर्थकुएक आते हैं, लेकिन casualty बहुत कम होती है, बिल्डिंग भी कई बार crack उसमें आ जाते हैं, ज्यादा ज्यादा crack आते हैं, और हमारे काफी buildings इस तरह की बनी भी है, खासते बिलपिंग कंट्री, जिसमें इंडिया में परमुक तोर पर, जो कि आपक बिल्डिंग नहीं है, तो जो structurally fit आपकी बिल्डिंग नहीं है, उसको रेट्रो फिटिंग करने की आप शकता है, आपको सिर्फ पांच एक परसंट एक्स्ट्रा आपका लगेगा, जिससे कि आपकी बिल्डिंग जो जब भी vibrations आएगी, तो पूरी की बिल्डिंग आपकी ज स्पर्ट है, उसकी राय लीजए, तो जितनी भी सरकारी बिल्डिंग बन रही है, और खास तोर पे जो नए सेक्टर्स बन रहे हैं, अर्याना में और पंजाब में, वहां पर जो बिल्डिंग का जो पास होता है, नक्सा, उसमें ये अतिनत आफशक है, लेकिन जो बिल्डि करनी चाहिए, कि वह बिल्डिंग वाइबल हो, और अगर इस तरह का इंसिदेंट हो जाता है, तो उसके लिए N-D-M-N-A पंफ्लेट्स निकाले हैं, और उस पंफ्लेट्स में पूरी तरह की इंस्ट्रक्शन दीवी हैं, कि अगर भूंकप आजाता है, तो आपको क्या करना हैं, तो उसकी लिए मोग ड्रिल्स कराई जाती है, N-D-R-F भी कराती है, N-D-M-A में भी कराती है, और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि 1990 के बाद में, डिजास्टर मनेजमेंट, डिजास्टर अवेरनेस के उपर काफी काम हुआ है, 1990 से 2000 का जो डिकेड था, वो में इंडिया में काफी डिजास्टर हुएं, जिसमें उतरकासी का भुक हो गया, सुपर सैकलोन उडिशा का 99 में हो गया, उसके बाद 2001 में आपका भुज में अर्थकोएक हुआ, और उसके बाद में जो है ये डिसिजन लिया गया, कि ये डिजास्टर मिनेजमेंट जो विं में है, इसको एक ऐसी डिपार्टमेंट को दी जाए, जहां पर हम एक रिस्पॉंस कर सकें, तो इन आपदाओं के दौरान क्या आप भी कहीं थे जहां आपने विशेश योगदान दिया, जी, क्योंकि तेनाती हिमाले चेतर में हुई, तो काफी बार रोड एक्सिदेंस में ITVP को बुलाया गया और हम लोगों को बचा पाए, होस्पिटल तक पुछा पाए, ये बड़ी ही गरव की बात है मैं जानना चाहूंगा कोई ऐसा वाक्या जो आपको याद हो, जहां आपने किसी कोई खास मदद की हो और उसकी जान बचाई हो, हमारे दर्शकों को भी बताए मैं बताना चाहूंगा, 1999 में सतलूज नदी में बाहर का जो बाहर आई, और वो रात को हमें सूचना दी, हमारे एक पोस्ट द्वारा, कि सर बहुत जादा पानी तिबत चाइना से और यहां पर वेस हुआ है और हम लोग इस पोस्ट को उठाके हम उपर वाली पोस्ट को पर जा रहे हैं, हम गाड़ियां सिफ्ट कर रहे हैं, वहाँ पर घोड़े थे, खचर थे, उनको उन्होंने सिफ्ट किया, तो उसके बाद पूरी रात हम लोगों ने टेली फोन को उठाके और डारेक्टरी लेक लोगों को फोन किये कि ऐसे ऐसे क्योंकि रात का च्छन था कि अनवेर लोग जो है वो भेहना जाए तो लोगों को अवेर कराया और जब वो रात को सुबह चार पांच बजे के लगबग जब पानी पहुंचा जहां पर हम लोग तैनात थे तो उसके नीचे एक जगह है स्ट्चर स्ट्चर रह गया था साइड वाला पूरा पूर्शन भेह गया फिर वो पेड को लगा के हम लोगों ने शेडियां बनाई और उस गाहों को हमने अप्रोच किया और तीन-तीन चार-चार-चार मंजल मकान है सिरफ उनके स्लैप्स रह गए थे बीच वाले पोर्शन करते हैं लोगों को बता सकते हैं कि फ्लेश फ्लड्स आने वाले हैं या साइकलोंज आने वाले हैं ताकि लोग संभल जाएं और अपनी जान की रक्षा कर सकें आपने भी इस्तमाल किया होगा ये जरिया जब आप लोगों को इन्पॉम कर रहे हैं जी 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 रेडियो जो ह दुवन साब इस कशेत्र में पंजाब हर्याना हिमाचल में बहुत आम तोर पर फ्लड्स आ जाते हैं बाढ़ आ जाते हैं पीछे भी आए थे तो उस थिती में एक आम इंसान को एक आम नागरिक को किस तरह तेयार रहना चाहिए जब भी कोई बाढ़ आती है तो आप जो मकान अपना बनाए तो सुरुक्षित जगे बनाए और अपने मकान को अपने इलाके को आप जब भी बाहर का क्योंकि जब भी बाहर आती है तो उसका नोटिस आपको एनफ मिल जाता है कई बार जो है वो फ्लेस फलड हो जाता है और पहाड़ी आलाके में थोड़ा सा कम रिस्प है वो डिजास्टर मनेजमेंट सेल है सरका हर सरकार के पास में तो बरसाथ के सीजन आने से पहले वहाँ पर काम होता है और नदीनाले साफ किये जाते हैं तो हुमन बिंग को तो अपने आपको बार से पानी से बचाना है आपके जो आप उंचा बनाएए फिर जो उंची हो जाता है अपना समान बचा के रखें तो मैं तो कहूंगा कि स्कूल और कॉलेजिज में भी और मुझे पूरी अमीद है कि डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने पहले ही शुरू किया है कि उनको भी बच्चों को प्रशिक्षन दिया जाए कि कि किस तरह ऐसी आपद ने जानकारी दी मुझे विश्वास है कि इस जानकारी के साथ कोई भी नागरिक अगर अपना जीवन जीएगा तो एक सुरक्षत जीवन जीएगा जी बिलकुल बहुत-बहुत शुक्रिया अप दूर दर्शन स्टूडियोज में आए और दर्श को आप ये कारिकरम हमारे यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं at the rate DD Chandigarh